हमें लगता है कि बीमा कोरिगाओं की गत्ना के दोस्तों सारी के इवेंज पर जिस प्रकार से शांति पुरूल डंग से कानून और सब्रविधान के दाइरे में रहते हुए दलितों ने जो महारास्ता के अलगले के इलापों से पुरे देश में से आये थे उनों ये जो डेमंस्रिशन किया और उनके उपर जिस प्रकार से उनका उट्पिड़न हुआ उनके साथ हिज्ञा हुई इस मामले में मुझे लग रहा है कि इस देश के प्रधान मंद्री को तुरंत अपना मूँ खोलना चाहिए He must clarify his position कि क्या इस देश में दलितों को शांतित्पूर धंपे कानूर और सम्विधान के दाइरे में है कर भीमा कोरे गाउं के दोस्र साल के इवेंट को लेकर पीस्पूली रेली निकालने का अधिकार है कि नहीं यह this is the question of paramount importance today Why Prime Minister of this country who is claiming to be an Ambit Christ जो खुशको Ambit कर भक्त कहते हैं ऐसे इस देश के प्रधान मंत्री इस मामले में खामोष क्यों है उनके प्रधान मंत्री बनने के बाद रोहित व्यमूला की सांस्तानी खर्क्या हुई उना की घटना हुई सहरनपूर में डलितों के घर जलाए गए इस मामले में संगर्ष कर रहे क्रांतिकारी साथी चंद्रसेकर आजाद रावन को जेल में डाल दिया और अब बीमा कोरे गाउं में इस प्रकार से हिंसा होती है इस सारों में से एक भी मामले में उनकी और से या तो भामोशी दिखती है या तो कोई भी कॉंक्री एक्षन नहीं दी तो मुझे लगता है कि अब वक्त आ गया है इस देश के प्रदान मंत्री और इस देश की सरकार खास तोर पे कैंडर की सरकार ये बोले अपनी पॉजिशन क्लियर करे कि आखिर इस देश में से जाती व्यवस्था खतम हो जाती निर्मुलन हो और दलितों के साथ किसी भी स्वरुप का उत्पिडन ना हो इस मामले को लेकर उनकी कोई कमिटमेंट है की नहीं ये हम जानना चाहते है एम्दाबाद से उना की यात्रा लेकर हम लोग जब निकले तब भी उस रेली के उपर उस यात्रा के उपर उस प्रोसेशन के उपर हमला हुआ गाड़ियों के काच तोड़े गए लोगों के सिल खोड़े गए सारणपूर की गट्टा के रिस्पोंस में भीमार की आर्मी के साथ क्यों ने जो रेली निकाला उसके उपर भी हमला हुआ और अब भीमा कोरे गाउं में भी जो दलीच पीस पुली अपनी रेली निकाल रहे थे उनके उपर भी हमला हुआ तो बार बार जहन में ये सवाल आ रहा है आखिर इस देश में दलीच सुर्वशित क्यों नहीं और क्या ये देश अब जाती नियुमूलन की एनाई ने सुन अपकास की बात करने वाला है की नहीं जो डॉक्टर बाबा सब अमबेड कर का कोर एजंडर आज हम डॉक्टर बाबा सब अमबेड कर को संविधारिक मुल्यों के लिए तो याद करते ही है लेकिन साथ साथ उनके जीवन का ultimate goal ये था कि भारती उप्खन जाती विहिन समाज की रचना देश है इस देश में से अलाई ने सुन अफ कास्ट हो मानने प्रदान मंत्री जी मेचिन इंडिया की बात करते हैं इंडिया को डिजीटल बनाने की बात करते हैं हम भी चाहते हैं कि सचकुछ इंडिया डिजीटल बने लेकिन साथ साथ एक कास्ट प्लेश सोसाइटी भी खड़ी हो चंद्रबे मून के उपर वाटर रिसोर्सिस है के नहीं या मंगल के उपर हम लोग कॉलरिस खड़ी कर पाएंगे की नहीं इसकी पॉसिबिलिटी को हम लोग एक्स्प्लोर कर रहे हैं उस जमाने में आज भी जाती का किरा मॉन्स्टर अपकास जिंदा क्यूं है ये सवाल हम समझना चाहते हैं और मुझे लगता है कि वक्त आ गया है इस देश की सारी सरकार केमर की सरकार और खुब को बाबा साब मंबिटकर का भक्त कहने वाले नरिद्मिन मोदी जी को इस देश के प्रदान मंत्री को अब मुझ खोलना होगा बजार इसके हम लोग देख रहे हैं कि मुझे टार्गेट किया जा रहा है बड़ी बालिश और चैलिटिस फरकत लगती है मुझे तो पूरी वीडियो वीडियो मुझे लगता है कि मेरे जीवन की सबसे प्रोग्रेसिव कंटेंज उस वीडियो क्लिप में होई लेबल है हम यह कहते हैं कि MP या MLA बनने से आप जनता के कुछ सवालों को Assembly और Parliament में रख पाएंगे लेकिन यदि फासिवाद के सामने लड़ाई लड़नी है यदि इस देश में से सोसन को खबम करना है जाती निर्मूलन करना है तो सडकों की लड़ाई भी लड़नी होगी जिसका स्वाबाविक मतलब यह है कि हमें सडकों पर जनता के अधिकारों को लेकर कानून और जंविदान के दाइरे में रेकर पीपल्स मूमेंट करना है जनांदोलन खड़े करने है उसको कन्विदेंटली इंटर्प्रिट किया गया और जिस प्रकार से हमारे सामने एक बचका ना अफिल्स दर्ज हुआ है वो यह दिखाता है कि गुजरात में बाचपा जो डेर सो सीतों का धमन लेकर गुमती थी वो निन्यानवे पर आकर रुख गए और अभी सलिब्रेट करने के जरा भी मूरने नहीं उसी की बौखलाहक के चलते मेरे सामने ये मुकदमा दर्ज हुआ है अपके बीच में ये बात रखना चाहेंगे कि मैंने स्पीच में से एक सब्द भी इंफ्लेमेटरी नहीं है मैं खुद पेशे से एक वकील हूँ जनान दुलों के साथ एक नसक से जुड़ा रहा हूँ कानून और संविदान के दाइरे में रही अपक्तर काम में ने किया है और अपके में एक लो में करनी नावाइन एमेले बावजुद उसके इस प्रकार से मुझे टार्गेट करने की कोशिश करना ये दिखाता है कि यदि दलिस समाज के एक इलेक्टेड रेप्रेजेंटेटिव के साथ यदि एक एमेले के साथ इस प्रकार से टार्गेट किया जा सुकता है इस देश में किसान और मुझदूर के हिट की बात करने वाले किसी आम आदमी के हालत क्या होगी ये सवाल में पूछना जाता हूँ भीवा खोरेगाओं के लोकेशन के उपर उस पॉट के उपर मैं गया ही नहीं हूँ एक मेरी स्पीच का कोई भी इस्सा किसी भी कानून की किसी भी प्रोविजन के मुताबिक प्रोवकेटिंग ये इंफ्लेमेटरी दूर दूर तक नहीं है दो किसरी बात मारास्ता में जो बंद कॉल दिया गया मारास्ता में मौजूद होने के बावजूद मैंने उसमें पार्टिशिपेट नहीं किया और क्यार कल को मंबई में स्टुडेंट्स और यूट की मुमेंट्स को लेकर उनके सवालों को लेकर एक कॉन्फरेंस था बंद कॉल में पार्टिशिपेट नहीं किया तो मेरे चलते हिंसा कैसे हुई यह सवाल कुझे समझ में नहीं आ रहा है तो साथ तोर पे दिख रहा है कि संग परिवार और बीजेपी के लोग गुजिरात में उनके डेर सो सीटों का घमन्ट जीस प्रकार से निन्यनिवी पे आकर रुपया और दिन प्रतितीन मेरा प्रोफाइल जो इंक्रीज हो रहा है और उसको लेकर 2019 मुन को जो खत्रा दिख रहा है उसी के चलते मेरी इमेज को तार्दिश करने के लिए मुझे टार्गेट करने के लिए उन्होंने ये चैल्डिस कोशिश की है लेकिन सवाल मुझे लगता है ये भी मेरिया के साथियों को ये उपाना चाहिए और महराश्या की गवर्रमेंट को ये पूछना चाहिए कि क्या जिगनेश मेवाणी जे एक एस्ताबिस्ट डलिक लीडर है उस नाजुक वक्त पे इस नाजुक वक्त पे उनके सामने ओफेंस दर्द करके महराश्या और पुरे देश के हजारों लाखों डलिकों को आप ओफेंड क्यों कर रहे हो क्या इससे मामला बिचकेगा नहीं ये में सवाल खड़ा करना चाहता हूँ इसन्ट इस गोईं टू अफेंड तो दे मिलियंस अप्ड़िस इंदिस कंटी आपका तर्ख क्या है मेरे सामने फ्रेवलेस कंप्लेंस हाहिल करने का आपको तो रूलो फ्लो एंशूर करना है उसके बजाए एक एस्टब्लिस दरिट लिडर को इस प्रकार से टार्गेट करो गया तो इससे सो मामला बिगर सकता है बावजूर उसके हम कॉंस्टिशनल वैल्यूस में मालते है बार-बार कही रहा हूं कि मैं कानून और संविदान के दाइरे में रहकर ही काम किया है इसलिए अपील करता हूं कि यदि मेरे सामने फॉल्स प्रिवलेस कंप्लेंट जो हुई है उससे चलते हैं यदि कोई भी आहत हुआ है औफेंड हुआ है फिर भी वो सड़कों पर ना उतरे हुआ हम यही अपेल करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि सचकुछ मारास्ता में रूल फ्लो लागू हो पीस मेंडेन की जाए लेकिन भीवा कोरे गाउं में जिस दलीतों के उपर उत्पिडन और अत्याचार हुआ उसके सामने भी सक्त कारवाई होनी चाहिए और गुजिरात मारास्ता पुरे देश के दलीत अंदूलन की और से प्रगतिशील अंदूलन की और से और युवावर की और से मेरी बात को ख़तम करते हुए इतना तो जरूर कहूंगा कि यदि इस प्रकार से गुजिरात और महरास्ता में दलीतू को प्रतारित किया गया और मुझे व्यक्तिगत तोर पे टार्गेट करने की मेरी इमेज को टार्गेट करने की कोशिच की गई तो माननी प्रधान मुंत्री जी 2019 में आपको जम कर मज़ा चखाएगी यह भी कहने हैं साथ-साथ यह भी कहना चाते कि सामाजिक नयाई की लड़ाई उसके साथ कोई कांप्रमाईज नहीं होगा आप चाहे कितनी भी डराने की धंकाने की कोशिच करो हम भावा साम अम्बेड करके सम्विदान में मानते उनकी विचारदारा में मानते हैं तो उसी को मद्द नजर रखते हुए उसी से आख बिलाते हुए हमेशा हमारे स्रंगर्स को अंदोलन को आगे ले जाएंगे और इसी मकसद पे हम लोग नौ तारिक को डेली में सामाजिक नियाई के लिए युवा हुंका रेली करेंगे जिसमें मेरे साथ इसमें से बहुत से यूथ लिडर्स और ठास करके अखिल गोगोई भी होगे और उस दिन सामाजिक नियाई के लिए ये जो युवा हुंका रेली होगी वो खतम करने के बाद सामको साड़े चार बजे मैं पुरी टीम के साथ प्रधान मंतरी कारियाले में जाओंगा जब उस वक्त मेरे एक हाथ में मनुस्मूर्थी होगी और दूसरे हाथ में होगा सं मुदान और इस देश के प्रधान मंदरी को पूछना चाहेंगे के मोदी जी वाट डी चूज इंडियन कोंस्टिटूशन या मनुस्मूर्थी धन्यवाद